न्यू विवर सब्सक्राइब करें ब्यूटिफुल यू को एंड बैल आइकन को प्रेस करें है गाइज वेल्कम बैक टो और चैनल आइम दिब्या मिश्रा एंड यू और वाचिंग ब्यूटिफुल यू गाइज आज मैं आपको कुछ ऐसे टिप्स दूँगी जिससे अपने होटों को आप सर्दियों में काले होने से बचा सकते हैं और गुलाबी बना सकते हैं सर्दियों में होटों का फटना और काले धब्बे का पढ़ना आम बात होती है गाइज अक्सर लोग इसी वज़़े से परिशान रहते हैं और काफी ज़्यादा ड्राइनेस भी आ जाती है लिप्पे लेकिन कई बर कुछ कारणों के वज़़े से होटों पर जो कालापन आ जाता है उसके करण जो होट है न आपकी अच्छी खासे मुस्कराहट की बैंड बजा देते हैं गाईज होटों का कालापन दूर करने के उपायों में जो सबसे पहला उपाय है वो ये है कि आलो का प्रियोग बहतरीन होता है अगर आप काले होटों को दूर करना चाहते हैं तो आलो को आप लें कच्छी आलो को होटों पर रगड़ें इससे होटों का कालापन दूर हो जा इसको कायम रखने के लिए आपको चीनी के साथ नारियल तेल की कुछ बुंदे डाल लेनी है और ब्रस की हेल्प से इसे धीरे-धीरे अपने लिप्स पे लगाना है यानि उससे आपने लिप्स को स्क्रब करना है इससे होठो का कालापन दूर होगा और साथ मेरे प्राकर्थि इसलिए चुकंदर को ब्लड बनाने वाली मशीन भी कहते हैं। चुकंदर होट के लिए भी उतना ही फायदेमंद होता है। चुकंदर को काट कर उसके टुकडे को होटों पर लगाने से होट गुलाबी वा चमकदार बनते हैं। आज की वीडियो आपके लिए हैलफुल होगा। और ठंडियों में आप अपने लिप्स की केर अच्छी तरह से कर पाएंगे। नेक्स्ट टाइम नए वीडियो के साथ फिर मिलेंगे। तिल देन अपना ख्याल रखें और दूसरों का भी ख्याल रखें। आप आप आपकेर